तोड़ दिया हमने, कुछ ऐसा दिख रहा है। ये मॉडिफाइड वर्जन है शेफ अजय की तरफ से। Hello guys, this is Ajay, welcome back to the channel. जैसे कि आप देख सकते हैं टेबल पे कुछ नई चीज़ें दिख रही होंगी आपको। ये सारा ही korean food है। देहरादून में एक नया korean रेस्टोरेंट खुला है और korean mukbang देख देख के बहुत टाइम से मेरा कुछ korean food ट्राई करने का मन था, तो फाइनली आज हमने सारा korean मेन्यू मंगा लिया है। तो गाइज आज हमने ऑर्डर कर रखा है, हमारे पास है chicken teriyaki kimbap, chicken japchae, black bean noodles and sunny side eggs. ये है mix tteokbokki, chicken lollipop, kimchi. तो लेते हैं korean food के मज़े विद अजय और जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये भी एक korean ड्रिंक है, देखते हैं कैसा होता है। थोड़ा लेमन जैसा फ्रेगरेंस आ रही है इसमें से। बहुत ही माइल्ड सा टेस्ट है, स्वीट। आज फर्स्ट टाइम चॉपस्टिक से ट्राई करने वाले हैं, देखते हैं खा पाते हैं नहीं खा पाते। तो ये मिक्स्ड Tteokbokki है, ये राइस केक होता है। स्पाइसी है ये भी। अच्छा टेस्ट है इसका। 2x spicy जैसा ही टेस्ट आ रहा है। थोड़ा चुई है पर बहुत अच्छा टेस्ट है इसका। Kimbap ट्राई करते हैं अब। ये देखिए कुछ ऐसा है।
नाम आपने बहुत सुन रखा होगा Kimchi, पर बहुत कम दिया है इन्होंने। कैबेज Kimchi है, देखते हैं कैसी होती है। खट्टा मीठा सा टेस्ट है इसका। एक और ट्राई करेंगे। बहुत ही अच्छे से फ्लेवर्स हैं इसमें। शुरू में फीका लगता है, बट जब सब्जियों और चिकन का टेस्ट आता है ना तो बहुत ही अमेजिंग हो रहा है। ब्लैक बीन नूडल ट्राई करते हैं, शायद नहीं खा पाऊंगा मैं इससे, इससे ना हो पाएगा। इसको साइड करते हैं गाइस, अब नहीं हो पाएगा इससे। फोर्क उठाते हैं। गाइस ये बहुत फेमस है ब्लैक बीन noodles, आपने काफ़ी सुन रखा होगा इसके बारे में। ट्राई करते हैं ब्लैक बीन noodles. अमेजिंग हो रहे हैं गाइस। ये है चिकन लॉलीपॉप। ये अनफॉर्चुनेटली korean नहीं है, उनका आउट ऑफ स्टॉक चल रहा था। ट्राई करते हैं। ऐसा ही कुछ होता है korean फ्राइड चिकन, बट आज अवेलेबल नहीं था। और आज के बारे में तो आपको क्या ही बताऊं, वही बताऊं। तो गाइज़ क्या बताऊं, एक korean food के पीछे क्या क्या करना पड़ा है। ज़ोमैटो पे 3 बजे से वेट कर रहा था, बट ये डिलीवर कर ही नहीं रहे थे। वहाँ पे जब भी क्राउड ज़्यादा होता है तो वो डिलीवरी बंद कर देते हैं। खुद जाके लेके आया हूँ ये सारा सामान और अब बैठा हूँ mukbang शूट करने। अभी तक मौसम ठीक हो रहा था, अचानक से बहुत तेज़ बारिश हो रही है देहरादून में। इस खाने का मज़ा और भी ज़्यादा बढ़ गया। korean है नहीं बट बहुत टेस्टी हो रहा है।
पोजीशन चेंज करते हैं इनकी। Black bean noodle 2x spicy से मच बेटर हो रहा है। अगर आपको ट्राई करना है तो ये करना। काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि ये noodles, korean noodles कहाँ मिलते हैं, तो सुविधा सुपर मार्केट है, वहाँ पे सारे korean noodles अवेलेबल है, बहुत सारे फ्लेवर्स हैं, चीज़ फ्लेवर भी आता है। और जिन जिन लोगों ने 2x spicy try किया है पता चल ही गया होगा उनको कि कितना टफ था और 2x spicy के 2 पैकेट खाना। कमेंट करके बताना कितने लोगों ने 2x spicy noodle try कर लिया है। गाइस ये है Kimbap, जापान में इसी को सुशी बोलते हैं और ये कुक्ड होता है, कुक्ड मीट होता है इसके अंदर। जो सुशी होती है उसमें रॉ फिश भी डालते हैं, बट ये कुक्ड है। अल्टीमेट टेस्ट हो रहा है इसका। अगर आपको स्पाइसी फ्लेवर पसंद है तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। Tteokbokki बोलते हैं इसे, मिक्स Tteokbokki है ये। राइस से ही बनता है ये, राइस केक्स बोलते हैं नहीं, जो आपको सिलेंड्रिकल दिख रहा होगा इसे राइस केक्स बोलते हैं। अब वो ख़त्म हो गई है तो अपनी ड्रिंक, अपना प्यार, डाइट कोक।
काफ़ी लोग बोल रहे थे कि मैं डाइट कोक क्यों पीता हूँ जब इतनी ज़्यादा कैलोरीज मैं कंज्यूम करता हूँ तो डाइट कोक से क्या होगा, बट मेरे को इसका टेस्ट अच्छा लगता है इसीलिए मैं डाइट कोक पीता हूँ। मज़ा आ गया। Chicken Jhapse ट्राई करते हैं। ये पता नहीं किसके साथ आया था, बट ये राइस से इन्होंने दिल बना रखा है। टेस्ट करते हैं। दिल तोड़ दिया हमने। ये ग्लास noodles हैं, ट्रांसपेरेंट होते हैं, शायद इस वजह से इन्हें ग्लास नूडल बोलते हैं। देखते हैं कैसे होते हैं। एक्सपेक्टेड नहीं था ऐसा होगा। बहुत टेस्टी है, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर्स आ रहे हैं इसमें। बाइट बनाते हैं एक sunny side egg and black bean noodle. बड़ी बाइट होने वाली है। अब पता चला कोरिया में सब लोग एग के साथ ही ये ब्लैक बीन नूडल क्यों खाते थे। डेडली कॉम्बो है, डेडली। शुरू में बहुत स्पाइसी फ्लेवर आ रहा था इसका, अब थोड़ा स्वीट सा फ्लेवर भी आने लगा है। ये ट्राई करते हैं इसकी ग्रेवी के साथ। स्टिकी राइस बोलते हैं इसे, वही है। इसके अंदर भी ये राइस भरा हुआ है। Kimbap ट्राई करते हैं Kimchi के साथ। ये देखिए कुछ ऐसा दिख रहा है।
ये वाली खाते हैं। अभी तक सबसे बढ़िया मेरे को Tteokbokki लगा, फिर Kimbap, फिर Jhapse, फिर ब्लैक बीन noodles. ये स्वीट भी है और स्पाइसी भी है। काफ़ी स्पाइसी है। वो जो मिक्सचर है ना स्वीट एंड स्पाइसी का, स्टार्टिंग में पता नहीं चल रहा है कितना स्पाइसी है। Kimbap, चिकन, शिमला मिर्च, बेल पेपर, ये मॉडिफाइड वर्जन है शेफ़ अजय की तरफ से। मज़ा आ गया इस बाइट में। ब्लैक बीन नूडल खाते हैं। गाइस ब्लैक बीन नूडल हमने घर पे ही बनाई है, ये देखिए बड़ी बाइट होने वाली है।
बाइट बनाई जाए। चिकन, बेल पेपर, थोड़ा हमारा Jhapse, कुछ ऐसा दिख रहा है। गाइस जो ब्लास्ट हुआ है ना फ्लेवर्स का, मज़ा आ गया। <clears throat> काश एक सनी साइड एग और बना लिया होता। गाइस ये Tteokbokki ज़रूर ट्राई करना, बेहतरीन हो रहा है। गाइस रेस्टोरेंट का नेम एंड इन सब की डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चेक कर सकते हैं। चिकन सारा नीचे छुपा हुआ था, चिकन बड़ा ही टेस्टी हो रहा है। चॉपस्टिक से तो मेरा पता नहीं क्या ही हाल होता, फोक से नहीं खा पा रहा हूँ। लास्ट बचा है Kimbap.
Kimchi, onion kimchi अच्छी होती है, जो मैंने वीडियोस में देखा है वो ऑनियन Kimchi थी और वो मसाले में लपटी हुई होती थी। ये तो सिरके वाले प्याज की तरह लग रहा है। लास्ट ग्रेवी के साथ खाते हैं। अब ये स्पाइसी हो जाएगा थोड़ा। मज़ा आ गया इस बाइट में। बॉइल्ड एग देखते हैं। ड्राई ड्राई हो गया इसे खा के। मुझे लगा था हाफ बॉइल्ड होगा, अंदर से थोड़ा रनी योक होगा इसका। टेस्ट ख़राब कर दिया इसने। लास्ट पीस बचा है, अब टेस्ट थोड़ा सही होगा इसे खा के। ग्रेवी बची है। तो गाइस बहुत ही यूनिक एक्सपीरियंस रहा आज का। First time Korean food try किया, काफ़ी मज़ा आया। वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.